हेलो एबरीवन मैं मेतुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे पिछले छे महने के करेंट एफर्स वाली सिरीज को हम लोग जारी रखेंगे जिसमें टॉप पचास कोस्टन्स एक वीडियो में कराई जाएगी इससे पहले दो वीडियो अल्रेडी आ चुकी है नीचे कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से आप जाकर इस वीडियो को देख सकते हो पहली बात दूसरी बात अगर ये तीसरी वीडियो चल रही है अभी अगर आपको इसका पार्ट फोर भी चाहिए होगा तो नीचे पार्ट फोर जरूर कमेंट करें तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं वरी फर्स्ट कोश्चन आपके सामने ये रहा ब्लैक पैंथर फाइटर जेट नीज में है आज के समय में आपको बस ये बताना है कि ये जो किस कंट्री का एयरक्राप्ट कैरियर है अस्ट्रेलिया, इंडिया, जपान या फिर चाइना का तो यहां से आप आंसर देख लो इसका आंसर क्या होगा बी अब देखिए बी होगा इसका थोड़ा से एक्स्प्लें कर देते हैं आई एनेस विक्रांट जो की MIG-29 ब्लैक पैंथर के नाम से प्रस्रित है ये इंडिय पहली बार आप किसी के साथ जो है एरफोर्स एक्सरसाइज करने बाले हो USA के साथ, जपान के साथ, चैना के साथ, या फिर नेपाल के साथ तो देखिए एक आप्शन तो ऐसे ही हटा चैना, चैना के साथ तो हम लोग करेंगे ही नहीं, नेपाल के पास भी बहुत टाकतवर Air Force है नहीं, तो ये तो भी Ćंसर होगा नहीं. बचा USA और जपान, USA के साथ हम लोग पहले भी कर चुके हैं, ये पहली बार हुगा जब हम लोग जपान के साथ ये exercise करने वाले हैं, कौन सी? Air Force. अब दिखें, जपान के साथ हम लोग कभी भी naval exercise नहीं करते हैं नो से ना एक सीज़ का reason क्या है naval exercise इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि जपान के साथ भी हम लोगों के रिस्ते अच्छे हैं साथ में रसिया के साथ भी हम लोगों के रिस्ते अच्छे हैं और जपान और रसिया बहुत सारे island पे जो है एक दूसरे के साथ dispute है इन लोगों का इन लोगों का कहना है कि ये island इनको बिलोंग करता है जपान बोलता है ये हमारे साथ बिलोंग करता है और रसिया भी सेम बातों को दोहराता है जिस बज़ा से दोनों में contradiction है हम लोग दोनों के साथ अच्छे friendly relation enjoy करते हैं जिस कारण हम लोग कभी भी naval exercise ना रसिया के साथ करते हैं नहीं जपान के साथ करते हैं लेकिन air force exercise हम लोग जपान के साथ करते हैं कहीं भी अगर आपको naval exercise दिखे तो आप लोगों को जपान और रसिया से दूर रहना होगा option में चलिए आगे बढ़ते हैं Indian air Indian army chief Manos Pande has been conferred with the honorary rank of army general by which country किस country के द्वारा जो है इनको army general का जो honorary rank है दिया जा रहा है तो देखिए दो country है दोनों एक दूसरे के जो I mean army chief होते हैं उनको समानित करती है एक तो नेपाल है जो की Indians को समानित करती है इंडिया भी जो है नेपाल के जो army chief होते हैं उनको समानित किया जाता यहां पे तो दोनों के बीच में cultural tie है बहुत सामरीक रिष्टे भी है जिस कारण हम लोग एक दूसरी को जो है ये award देते हैं तो right answer क्या हो जाएगा नेपाल नेपाल के साथ हम लोगों के साथ बहुत अच्छा relation है भी इसका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं PM Modi will attend the 2022 SCO summit which country will host this summit कौन सी country जो है इसे host करने वाली है SCO summit जो है ये इस बार ना रसिया में होगा ना बेलारूस में होगा ना ही मंगोलिया में होगा ये उजबेकिस्तान में आपको देखने को मिलेगा यहां से देखे टोटल 15 countries है जिनको आप यहां से देख पाओगे इरान भी है इसमें इसमें आपको पाकिस्तान, इंडिया, रसिया भी दिखेगा और ये कब होगा 15 से 16 सेप्टेंबर के बीच ये हो चुका है जिसमें 15 लीटर सरी 15 लीटर क्या ही बोल रहा हूं में 15 लीडर्स जो है इसे एटेंट करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं विच कंट्री वांट टू टॉजन टून टूनामेंट जो की UAE में हुआ था ये जो UAE में Asia Cup हुआ था इसे किस न जीता था पाकिस्तान ने, इंडिया ने, सिरलंका ने या फिर बंगला देस ने तो देखिए इसका जो राइट आंसर है बंगला देस अभी तक तो कोई एवार्ड जो Asia Cup टूनामेंट है इसे जीत ही नहीं पाया है इसे आप हटा सकते हो और इस बार भारत और पाकिस्तान दोनों ने जीत पाए राइट आंसर होगा सिरलंका फाइनल जो है पाकिस्तान और सिरलंका के बीच हुआ था जिसमें सिरलंका ने पाकिस्तान को हरा कर ये टूनामेंट जीत लिया था चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और जो है समरी देख लेते हम लोग इंडिया नंबर वन रैंक पे क्योंकि हम लोगोंने 14 टाइमस यहां पे participation रखी थी 7 टाइमस हम लोगोंने इसे जीता था सिरलंका 15 बार 6 बार जीत चुका है पाकिस्तान 2 बार इसे जीत चुका है और बंगला देश एक बार भी नहीं जीत चुका है इंडियन आम फोर्स की जो विंग है वो परवत प्रहार नाम की एक्सरसाइज कर रही है यह जो एक्सरसाइज कंड़क्ट कराई जा रही है कौन कर रही है इंडियन एर फोर्स इंडियन आर्मी इंडियन ने भी तो यह फिर सारे लोग मिलके यहां पे कर रहे है तो देखिए सारे लोग मिलके पागल नहीं बना रहे है गुवर्मेंट पागल नहीं बना रही है आपको इसका right answer क्या हो जाएगा इंडियन आर्मी ये काम कर रहे है औक सन भी आपका right answer हो जाएगा प्रबत प्रहार चलिए यहां से आप इसकी फोटो भी देख लो और ये कहां पे हो रहा है लद्दाक में हो रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं इंडिया विल इंभाइट विच कंट्री एज ऑगेस्ट नेशन एट 2023 जी ट्वैंटी सम्मिट जी ट्वैंटी का सम्मिट इंडिया में होने वाला है 2023 में और हम लोग किस country को देखिए जो भी country जो है इसे host करती है वो country न किसी भी अलग जो इसमें सामील हो या नहीं हो उसे invite कर सकती है as a guest member तो हम लोगों ने इस बार बंगलादेश को चुना है कि बंगलादेश हमारे country में आकर यहाँ पे guest nation बन सकता है इस meeting में यहाँ से आप जो है इसकी photo भी देख पाऊगे बंगलादेश के साथ हम लोगों के बहुत अच्छे संबन्ध हैं अच्छे relationship इंजवाई करते हैं जिस कारण बंगलादेश को हम लोगों ने invite किया है चलिए आगे बढ़ते हैं इंडिया recently pulled out of which pillar of Indo-Pacific Economic Framework किस framework से इंडिया ने अपने आपको बाहर कर लिया है तो यहाँ से आप देख पाऊगे इंडिया pulls out of trade talks with USA lead Indo-Pacific Group इंडो-Pacific Group से इंडिया ने कर दिया भाईया यह हमारे पल्ले नहीं पड़ रहा है टाटा वाई बाई बाई गुड नाइट यानि की right answer क्या हो जाएगा option B चलिए आगे बढ़ते हैं Recently which country hosted the mega naval exercise called Kakadu 2022 देखिए naval exercise की बात हो रही है यहाँ पे इंडिया, चाइना, अस्ट्रेलिया या फिर USA यह exercise करा रहा है तो देखिए यह आपको दिखेगा देख लो आप इंडिया जो है इसे करा रहा है इसमें आपको दर्वीन अस्ट्रेलिया भी जिसमें जो है participation इसकी रहने वाली है तो right answer क्या हो जाएगा option A इसमें अस्ट्रेल बढ़ाई जाएगी सिधी सिधी बात है greenery को बढ़ावा देने की बात की जा रही है कौन से country में होगा USA में होगा फ्रांस में होगा UK में होगा या फिर Japan में होगा तो देखिए इसका right answer है USA and India establish तो यह इसका right answer क्या हो जाएगा इंडिया और USA करने वाला है right answer क्या हो great star of Africa यह news में आपको बताना है कि यह क्या है अफरिका का पहला satellite है अफरिका का biggest dam है यह largest diamond ever found है या फिर none of the ever तो देखिए इसका right answer diamond होना चाहिए यहां से आप diamond को देख पाओगे option C के साथ आपको जाना था largest diamond ever found यानि की option C आपका right answer होगा आगे बढ़ते हैं अगले question की और as of 2022 which country is the largest bilateral lender to Sri Lanka यानि की सिरलंका जो है किस देश से सबसे ज़्यादा पैसे कर्ज लिया हुआ है आपको उस country का नाम बता देना है चाइना आपको अगर चाइना और इंडिया में doubt हो रहा है तो याद रखिए चाइना से भी ज़्यादा इंडिया ने जो है सिरलंका को loan दे लेकिन हम लोग भाई है हम लोगोंने सिरलंका पे दवाब एक्स्ट्रा प्रेशर कभी नहीं बनाया है चाइना ये काम बखो भी करता है एक्चली चाइना जो है interest rate बहुत high level पे लेता है और जहां पे loan डूबने के खतरे होते हैं वहाँ भी चाइना इंवेस्ट कर देता है और उस country के जो भी resources हैं उसे use करता है फिला right answer क्या होगा option भी यहां से आप देख पाओगे nine six eight million lawns हम लोगोंने दिया है और चाइना को हम लोगोंने सरपास कर लिया यनि की चाइना को पीछे छोड़ दिया है आगे बढ़ते हैं कजाकिस्तान की बात हो रही है आपको बतान अस्ताना अब नई capital है अगर पुरा ना पूछा जाए तो नूर सुल्तान आपको बताना है लेकिन फिलाल दी इसका right answer होगा चली आगे बढ़ते हैं which country will soon get its first woman prime minister कौन से देश की पर्थम महिला प्रधान मंत्री बनने वाली है जपान इटली अस्ट्रेलिया या फिर चाइन तो देखे इटली इसका right answer होना चाहिए यहां से देख सकते हो आप इटली में पहली बार जो है महिला प्रधान मंत्री बनने वाली है जिनका नाम है मिलोनी यहां से right answer आप देख सकते हो इनकी फोटो भी देख पाओगे right answer क्या हो जाएगा option B चली आगे बढ़ते हैं which Indian woman crick हो जाएगा चली आगे बढ़ते हैं which nation join quad military exercise for the first time in 2021 quad military exercise जो है पहली बार करी जारी है 2021 में यह कहां पे होने वाला है जर्मनी में कनाडा में रस्या में या फिर बेल्चियम में तो देखिए कौन सी जो nation है वो quad military exercise में participate करने वाली है कनाडा जो है quad को जल्दी जो आइन करेगा naval exercise जो की pacific ocean में होने वाला है आगे बढ़ते हैं hurricane iron is news in these days आपको बताना है कि यह किस country को hit करेगा तो इसका right answer USA होना चाहिए मैं देख लेता हूँ एक बार यहां से देख सकते हो आप United States जी हाँ और यहां से आप इसकी photo भी देख आपके right answer क्या हो जाएगा अमेरिका पे यह hit करने वाला है यानि कि option C आपका right answer होगा आगे बढ़ते हैं प्रिंस मोहमद बिन सल्मान जिनको हाल में ही prime minister के लिए name कर दिया गया है वो किस country के हैं UAE, Kuwait, Qatar या Saudi Arabia तो right answer Saudi Arabia होना चाहिए जी हाँ Saudi Arabia के crown prince थे यह अब इनको prime minister बनाया जाएगा आगे बढ़ते हैं अगले question की हो which airport has become the first and only 5G enabled airport in India यानि कि 5G की service पूरे भारत में आपको इसी airport पे एक मातर airport है जहां पे service दी जा रही है तो यह क्या है यह कोचिन है, गौाटी है, न्यू देली है या है या हैदराबाद है तो Nobel Prize for Physics 2022 यह जो है, तीन scientist को share करके दिया गया है, आपको बताने हुणने कौन सा काम किया था, जिसके लिए यह honor इनको मिल रहा है, nuclear physics के लिए quantum mechanism के लिए, तो देखिए इसका right answer भी ही होना चाहिए, फिर से एक बार में देख लेता हूँ, यहां से आप देख पाओगे, देखि सकते हो, आप right answer हो जाएगा, आपका option number B, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, Alex, मैं पूरा नाम नहीं पढ़ूँगा, pronunciation बहुत ही खराप हो जाएगी, Alex को peace prize मिला हुआ है, यह किस country से बिलोंग करते हैं, आपको बताना है, USA से, Belarus से, France से, या फिर Sweden से, तो देखिए, Belarus, Russia, Ukraine right activist win Nobel Peace Prize, यहां से आप इसका answer देख पाऊगे, यह कहां से आते हैं, बेलारूस से आते हैं, और इन्होंने जो है, बेलारूस के प्रेसिडेंट है, उनकी बहुत आलोचना करी थी, right answer है क्या हो जाएगा, आपका option number B, बेलारूस से यह आते हैं, आगे बढ़ते हैं, in term of nominal GDP, ज बहुत जल्द इसे पिछे कर देगा, आगे बढ़ते हैं, when is the annual Indian foreign service, याने कि हम लोग जो है, annual day, Indian foreign service का कब celebrate करते हैं, 8 October, 9 October, 7 या फिर 6 October को, तो देखिए, 9 October को हर साल, IFS Day celebrate किया जाता है, और हमारे External Affairs Minister, S.J. Sankar की फोटो या आप यहां से देख सकते हो, आगे बढ़ते है White Sipping Information Exchange Agreement, sign हुआ है, India और किस country के साथ, तो देखिए, New Zealand, Russia, Japan या France, तो New Zealand इसका right answer होना चाहिए, फिर भी मैं एक बार आप लोगों को दिखा दूँ, यहां से, यहां से देख ली से, India and New Zealand ने sign कर लिया है, कि यहां पर White Sipping Information Exchange, याने कि एक दूसरे को यह information exchange करेंगे, regarding shipping, which country has launched the QAFO I-1 satellite, देखिए, आपको बताना है कि यह जो secret option है, इसके बारे में जानेंगे, China, South Korea, Japan, या फिर Russia, तो देखिए, इसका right answer क्या हो जाएगा, China, China पूरे space में बहुत आगे बढ़ रहा है, other country के मुकाबले में, USA के बाद China number 2 पे है, जो कि बहुत सारे space mission को promote कर रहा है, अग India's GDP growth forecast to what percent in 2022, यानि कि IMF के according India की GDP क्या रहने वाली है, 2022 में, 9%, 6.8%, 4 या फिर 1, तो देखिए, इसका right answer क्या हो जाएगा, 6.8 और इन्होंने कह दिया है, global recession आने वाला है, global economy को खत्रा हो रहा है, और इससे भी खराब situation अब भी भी आ सकती है, इंडिया में नहीं, पूरे world में आपको बताना है, IMF, जो है, ये जो नीचे आपको country के नाम दिख रहे होंगे, कौन सा country, IMF का part नहीं है, इरान, North Korea, Russia, या फिर Venezuela, तो देखिए, इसका right answer क्या हो जाएगा, North Korea, जो है, IMF का part नहीं है, IMF bailout package जारी करती है, किसी country में पैसे के दिक्कत आ गई, financial crisis आ गया, या फिर लोगों को मदद की जरूरत है, बाड़ आ गया, या फिर कोई सुखा हो गया है, फेमाइन आ गया, या फिर flood आ गया, तो ऐसे situation में, IMF उसे rescue करता है, तो right answer क्या हो जाएगा, फिलाल, North Korea, इसका right answer हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, what is India's rank in world for reducing inequality, यानि कि India की ranking क्या है, जहां पर सारे लोग मिल जुल कर रहे हैं, और यहां की inequality, यानि कि किसी के पास बहुत पैसा हो, बहुत पैसा किसी के पास नहीं हो, इसे inequality बोला जाता है, तो हमारी rank कितनी आई है, 154, 100, 69, या फिर 123, तो देखिए इसका right answer होगा, हम होगा, right answer होगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, इंडिया's nuclear ballistic missile submarine, जो कि successfully test हो चुका है, आपको बताना है उसका नाम, INS Vela, INS Arihant, या फिर chakra, या फिर कोई नहीं, तो देखिए इसका right answer भी था, यानि INS Vikrant जो है, जिसने ये successfully ballistic missile को पास कर लिया, यहां से आप INS Vikrant hit the target, और इन nation and India have agreed to extend the vaccine action program joint declaration, तो देखिए इसका right answer USA होगा, USA ने कहा इंडिया को कि हम लोग vaccine पे काम करेंगे, इसका right answer हो जाएगा, इजिप्ट के साथ कौन सा country border share नहीं करता है, तो यहां से आप जो है, आप लोगों ने देख लिया, सुडान जो है, इजिप्ट के साथ border share नहीं करता है, who has been appointed as the new chief justice of India, इंडिया के नए chief justice का नाम क्या है, तो देखिए डी वाई चंदर्चूर इनका right answer होगा, यहां से आप देख सकते हो, actually यह answer wrong आज़ चुका है, खर कोई बात नहीं, इसका right answer फिलाल यही मैं बता दू, डी वाई चंदर्चूर होगा इसका, यानि कि option भी right answer हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं, where does the prime minister of UK work, यानि कि देखिए, इंडिया के जो prime minister है, उनका जो residential है, यानि कि जहां पे वो निवास अस्तल है, उसे क्या बोला जाता है, नीचे comment करके बताईएगा, seven race course road बोला जाता है, इंडिया के PM जहां पे रहते हैं, इंडिया के president कहां पे रहते हैं, वो नीचे comment करके आप लोग को बता देना है, वहाँ पे गुलाब आपको अलग अलग तरह के गुलाब के बगीचे भी मिलेंगे, जो कि साल में ठंड में एक बार खुलती है, winter season में आप देख सकते हैं, तो फिलाल यहां पे पूछा गया, UK के PM जहां पे काम करते हैं, उसे क्या का जाता है, तो देखिए, B आपका right answer यहां से आप देख सकते हो, और इसी सुनक जो कि हिंदू है, और वहाँ के PM बन चुके हैं, आगे बढ़ते हैं, the Indian Railway plans to achieve net zero carbon emission by which year, यानि कि Indian Railway जो है, ये net zero carbon emission किस year को हासिल कर लेगा, 2023, 2024, 2025 या 2030 में, तो देखिए, 2030 में हम लोग जो है carbon produce नहीं करेंगे, आगे बढ़ते है Plan Language Act किस country ने जो है, पास कर दिया है, यहां से देख सकते हो, आप France, USA, New Zealand या फिर चाइना, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, देखिए, New Zealand ने कहा दिया कि भाईया, आप लोग जो भी official document है, उसमें बिलकुल easy English लिखिए, ताकि हर कोई इनसान इसे समझ पाए, अब बड़े इडिया फिर भारे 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 वोकैप की यूज करने की जरूरत नहीं है, बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं, which country has bid draw recognition of Jerusalem as the capital of Israel, यानि कि कि किस country ने पाले जो है, जेरुसलम को capital मान रखा था इसराइल के लिए, अब बोला नहीं वहीं हम नहीं मानते, इसका right answer क् इसका right answer हो जाएका Australia, ये तो right answer हुआ, एक और बात मैं आपको बता दू, इंडिया इसराइल के कौन से capital को मानता है, इसराइल जो है, उसका जो capital Jerusalem, इसराइल खुद बताता है, उसे मानता है या फिर कोई और जगा है जिसको इंडिया capital मानता है, आगे बढ़ते हैं, ये बैंगलोरू में किया गया था, कहां किया गया था, बैंगलोरू यानि कि option C आपका right answer हो जाएका, चलिए आगे बढ़ते हैं, विच वेस्ट अफेरिकन कंट्री हाज रिपोर्टेड इस फर्स आउट ब्रेक आफ डेडली मार्बर्ग वाइरस, ये कहां पे हुआ है आप option C के साथ आपको जाना था, चलिए आगे जाएंगे हम लो, who has been elected as a new president of Sri Lanka, बहुत important question है ये, तो यहां से आप देख लिजे, यहां से आप देख पाओगे, विक्रम जिया, यहां से आप देखते हैं लो, विक्रम रागे सिंगे को जो है, president के लिए चुन लिया गया है, यानि बिक्रम सिंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अगली question की ओर, how many apps have been deleted from the Google Play Store due to the attack of Joker malware, कितने एप को यहां से टाटा बाई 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 कह दिया गया है, तो total 50 apps हैं, जिनको बताया गया कि भाईया, अब Google Play Store में आप नहीं रहोगे, टाटा हो गया यह, आगे बढ़ते हैं, chip 4, जो है USA ने बनाया है, आपको बस यह बताना है कि which countries are part of it, यह जो alliance chip 4 बनाई कही है, इसमें कौन-कौन सा country participation रहने वाला है, तो देखिए इसका right answer क्या होगा, यहां South Korea आपको दिखेगा, Taiwan दिखेगा, Japan दिखेगा और USA तो खुद है ही, तो right answer लोगों को पदा चल चुका है, आगे बढ़ते हैं, MH-60R, यहां से देख लो, MH-60R जो है, जो multi-role helicopters हैं, यह आपको जो है, कौन सी इंडियन ने भी यह से receive करने वाली है, कौन सी country से यह receive होने वाला है, इसराइली से देने वाला है, UK देगा, USA देगा, या फिर जर्वनी देगा, तो यहां से आप देख पा elected, आपको बताना है, interim PM इसको बनाया गया है, यह किस country के हैं, Mauritius के, Maldip के, Mali के, या फिर South Africa के, तो देखिए, यहां से आप इसका answer देख पाओगे, appointed, यहां से आप देख पाओगे, इनको appoint किया गया है, Mali, यानि कि right answer क्या हो जाएगा, option C के साथ आपको जाना था, फिला Angela Merkel, यहां से देख लेता हूँ, फिर हाँ, जी हाँ, Angela Merkel, जो कि Germany की chancellor थी, इनको ये award दिया गया है, यानि कि option C आपका क्या होगा, correct answer हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं, the 300 long atal breeze has been integrated in which city, कौन से सहर में इसे बनाया गया है, UP, Bihar, गुजरात, या फिर केरिला में, तो देखिए इसका right answer देखो, यहां पे CT पूछा गया है, option आप देख लो, सारे state के है, A के साथ आपको जाना था, simple सा, देखिए, बहुँ ज़्यादा दिमाग लगाने की कभी-कभी जरूरत नहीं होती है, लेकिन हो गया गडबड, यहां से देख लो, actually गुजरात, PM2 integrate, pedestrian only, atal breeze on savar mati river today, तो देखिए, यह formula flop हो गया, sorry for that, right answer आपका option, see होगा, कोई अगर CT का नाम जानता है, तो नीचे comment करके जरूरू बताइएगा, आगे बढ़ते हैं, यहां से देख लिजिए, एक power plant, जो है, हाल में, news में है, ठीक है, जैप्रोजिया, power plant, जो है, news में, आपको बताना है कि यह कहां आपको देखने को मिलेगा, यह किस से संबन्दित है, यूकरेन रसिया वार से, चाइवान, ताइवान टेंसन से, या फिर सर्वियो कॉस्वो टेंसन से, या इसराइल-गाजा कॉन्फलेक्ट से, तो देखिए, इसका right answer क्या हो जाएगा, यह nuclear plant था, जो कि रसिया इसका right answer हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल डे अगेंस्ट नुकलियर टेस्ट, यह कव अब्सर्ब किया जाता है, तो यहां से देख लिजिए, 29 अगस्त 1991 से यह किया गया है, और 29 अगस्त को ही nuclear test के against, जो है, सारे country मिलकर आगे आते हैं, यह right answer आपका option number A हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, which country has been once again beat its own record for world lowest fertility rate, यहां पे बहुत जो है, lowest fertility rate हो चुकी है, यहां पे बच्चे कम पैदा हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं, South Korea, जपान, North Korea, या फिर रसिया, तो दिखिए, इसका right answer है South Korea, actually यहां पे महंगाई इतनी बढ़ चुकी option A, South Korea, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले question की ओर, diamond link champion, जो है हाल में ही कौन बना है, PB सिंदू, निरच चोपरा, बिराट कोली या हीमा दास, तो देखिए, यहां से आप photo देख चुके होगे, right answer भी आपको पता है, option B is the right answer, ओलम्पिक में PB सिंदू ने कौन सा medal इंडिया क है, Indian Navy से, Indian Air Force से, Indian Army से, या फिर Black Car Commandos से, तो देखिए, इसका right answer क्या होगा, यहां से आप PM Modi की photo देख पाओगे, PM Modi unveils sprint challenges for Indian Navy, idea मिल चुका होगा आपको, और right answer क्या हो जाएगा, ये Indian Navy के सामने जो challenges आ रहे हैं, उससे India कैसे tackle करेगा, इन चीजों से कैसे बचेगा, उसके बा Jack Prom is in a news these days, आपको बताना है कि ये जो Jack Prom है न, ये news में रहा है, खाली, बहुत सारे दिनों के, अच्छली इन दिनों में जो है, ये बहुत news में था, ये किस country की company आपको ये बताना है, ये India की company है, चाइना की, रसिया की, या फिर Ukraine की, तो देखिए, ये रसिया की company है, जहां जितने भी European country है न, सर्दी वहाँ पे जम के पड़ती है, और ऐसे मैं सरीर को गर्म करने के लिए, कमरे को गर्म करने के लिए, पानी को उबालने के लिए, इन सारे daily activities के लिए उनको gas supply की बहुत ज़रूरत पड़ती है, गैस के दवारा ही ये खाना पकाते हैं, और room heater वगए रसिया यहाँ पे right answer हो जाएगा, नीचे comment करके रसिया के prime minister का, जी हाँ, president का नाम तो आप लगों को पता ही होगा, फिर भी comment कर देना, रसिया के president और वहाँ के प्रधान मंत्री, I mean, prime minister of Russia कौन है, नीचे comment करके बताईएगा, अधिक powerful राष्टपती ही, यानि के president होता है, ब वहाँ पे प्रधान मंत्री का भी पद होता, जैसे इंडिया में राष्टपती है, जिसकी power प्रधान मंत्री से कम ही होती है, on paper की बात नहीं कर रहा हूं, reality की बात कर रहा हूं, चलिए आगे बढ़ते हैं, question number next आपके सामने यह रहा, इंडिया के passport की ranking क्या है, जो Henley passport index जार मतलब होता है, अब आप पुछोगे कि चलो 87 है या फिर 1 ही हो गया तो क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले में बता दू, पहले नमर पे जपान था, पहले नमर पे कौन था, जपान था, जपान की जो passport है वो बहुत ही powerful है, actually यह लिखा नहीं रहा है, I don't know, side screen properly काम नहीं कर र लगाया है, 199 कंट्री के बारे में यहाँ पे बात की गई है, उसमें हम लोगों का position 87 है, actually पासपोर्ट को ऐसे समझा जा सकता है, कि आपको किसी भी कंट्री में वीजा ओन एराइबल, यानि कि आपको पहुंचो और आपको वहाँ पे वीजा मिल जाए, यानि कि आपको अरिकन कंट्री के साथ, जहां से चीता हम लोग लाने वाले है, actually चीता आ चुका है, यह current affairs पिछले 6 महिने का है, तो हम लोगों ने यहां से देख लिजे, नाम बीबिया से चीते मंगवाए थे, कुल कितने चीता को इंडिया में लाया जाएगा, नीचे कॉमेंट करके बता अर्टिकल में देख सकते हो कि 15 अगस तक आएंगे लेकिन इसको 17 सेप्टेंबर को लाया गया इंडिया में, चलिए आगे बढ़ते हैं, इंडिया के बहुत सारे जो नागरिक होते हैं, इंजीनियर, डॉक्टर्स, वो अलग अलग कंट्री जाकर अपना जीवन यापन करते हैं, तो ऐसे में कितने इंडियन्स ने अलग कंट्री की सिटिजन सीप ले ली है, आपको बताना है, तो देखिए सबसे ज़्यादा जो इंडियान है वो USA में जाकर USA सिटिजन बन जाते हैं, सुन्दर पिचाई हो या फिर बहुत सारे नाम आपको दिखेंगे, राइट अंसर क् तो चाहिए तो पार्ट थर्ड जरूर नीचे कॉमेंट करके बताईएगा, चली आगे बढ़ते हैं, क्वेशन नंबर नेक्स्ट की और नेक्स्ट क्वेशन आपके सामने ये रहा, यानि कि इंडिया के 15th प्रेसिडेंट कौन बनी है, तो बहुत ही आसान सा ये आंसर है, ये हो जाएगा दुरापदी मुर्मू, ओरिसा की ये रहने वाली है और पहली आदिवासी महिला है, जो कि देश की राष्ट पती बन चुकी है, ओरिसा में नोने जो है, MLA का भी चु इस तरह के प्लान को बना रहा है, UAE, साओधी अरेबिया, USA या फिर चाइना, तो यहां से आप इस का अंसर देख पाओगे, साओधी अरेबिया ये प्लान बना रहा है, यानि कि आपका क्या होगा, correct हो जाएगा, मैं तो कहूंगा, questions ये वीडियो को दो-तीन बार देख ले और आपको फिर से याद करने की जरूरत ना पढ़े, how much recently GST will be levied on pre-packaged and level food item, यानि कि जो खाना pack में है, जैसे लसी हो गया, लसी वाले आइटम, दूद वाले आइटम हो गया, चावल हो गया, जो 25 kg से कम है, या 25 kg के बराबर है, उस पे कितने % GST बढ़ा भी गई है, कितने परसेंट की GST लगेगी, तो यहां से देख लो, 5% GST जो है 25 kg तक के आइटम पे लगाया जाएगा, अगर आप एक लिटर जो है, कोई भी दई बगारा भी लेते हो, खाने वाले आइटम में, एक किलो मैदा ले लेते हो, आटा ले लेते हो, चावल ले लेते हो, कुछ भी अगर खरीते हो, से लेकर 25 kg तक आपको 5% का additional GST लगेगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, which film has won the best feature film at 68th National Film Award, 68th National Award में जो है, सबसे अच्छी फिल्म किसे दिया गया है, best feature film की बात हो, यह यहाँ पर, टेस्टिमनी ओफ अन्ना, स्वराई पोत्रू, KGF2 या फिर तानाजी, तो देखें, यहाँ से आप इस cancer देख पाओगे, जो सबसे best feature film है, उसको मिला है, स्वराई पोत्रू को, और यहाँ से सूरिया की photo भी देख सकते हो, इस film के लिए इनको award भी मिल गया है, यहाँ से आपने पढ़िया होगा, और answer भी आपको पता चल चुका होगा, बोरिस जॉन्सन ने यह announcement करी है, यानि कि यह UK जो है award देगा दूसरे को, जो बाइडन को प्राइम मिनिस्टर नरेंद मोदी, या प्रेसिडेंट वेलेदमर जेलेस की, या फिर सिंजू आपे, जपान के यह प्रधान मंतरी रह चुके हैं, तो राइट अंसरों का option सी, बोरिस जॉन्सन जो कि UK के एक्स प्रेसिडेंट रह चुक, अचली हो चुके हैं अभी, रिसेंट टाइम में, करेंट अफेर्स का तो यही खासियत है कि यह हिस्ट्री भी बन जाता है कभी-कभी, तो बोरिस जॉन्सन के बाद अभी इंडिया में, इंडिया मूल के, इंडि इंडिया इंडिया जिरियूसली, एर क्राफ्ट करियर आई एनस विकरांत, देखिया इनस विकरांत जो है न, यह कौण से प्रेसिड़ पे डॉक करेगा, यहां पर ओप्सन देख लेजिए, कोचिन, देख लेजिए कोचिन, और भी सारे ऐपसंस है मैं आपको आंसर की राइट अंसर हो जाएगा यानि कि कोचिन में इसे जो है नेवी को सौप दिया जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं विच नेशन हाज बीन स्ट्रीप्ट आफ इट्स ICC मेंबर्सीप यानि कि किसे जो है ICC के मेंबर से यहां से आप देख पाओगे देखिए यहां से देख पाओगे क्रिकेट रसिया स्ट्रीप्ट आफ इसे मेंबर्सीप फुर नन कॉंपलाइशन यानि कि राइट अंसर क्या हो जाएगा रसिया चलिए आगे बढ़ते हैं विच इंडियन एकोनोमिस्ट हैस बिन एपोइंटेड अज देखिए राइट आंसर इंदरमित गील ही होना चाहिए फिर भी मैं एक बार आप के लिए सी ओर हो लेता हूं बिलकुल इंडरमित गील को जो है चीप इकनोमिस्ट बनाया गया है वल्ड बैंक के लिए बहुत इंपोर्टन कोस्चन तो यह दो कंट्री कौन है जो वाटर एक्सपो करने वाली है इस्राइल, USA, इस्राइल इंडिया, इस्राइल रसिया, इस्राइल साओधी अरेविया तो यहां से आप देख पाओगे, इंडिया और इस्राइल, आपने फोटो भी पुराने वाली देख रखी होगी, जहां पर PM Modi, Benjamin Netanyahu के साथ जो है, सी वाले, यानि कि जो सौल्टी वाटर है, वो ग्लास में पी रहे थे, आप्टर उसे जो है, अच्छी से प्यूरिफाई कि जाओगा, एपसलूट करेक्ट हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, कोशन नमर नेक्ष्ट की ओर, विच स्टेट इस देख वेन्यो ऑफ इंडिया ओमान जॉइंट मिलिटरी ड्रिल अल नाज, तो देखिए, कौन सा कंट्री है, इंडिया ओमान जॉइंट मिलिटरी ए आपका क्या होगा, एपसलूटली करेक्ट हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले कोशन की ओर, इन विच कंट्री, इसका नाम रखा गया है, तीन साल पुराना ये डायमंड है, इसका नाम क्या है, और ये कहां मिला था, अंगोला में, कॉंगो में, सिरलंका में, या फिर जिंबाम्बे में, तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, वेट अ मिनट, एक्चुली ये होगा, अंगोला, ये अंगोला में मिला था, आप्सलूटली करेक्ट हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, विच रिलिजन इजप फॉलोड बाइद पीपल इन ताइवान, ताइवान में किस धर्म के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं, हिंदू धर्म को मानने वाले इसलाम को, क्रिस्टियानिटी को या बुधिजम को, तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, यहां से आप देख पाओगे, सबसे ज़्यादा आपको यहां पे सेटलाइट लॉंच, देखिए, इसरो ना बड़ा अच्छा काम कर रहा है, अलग-अलग कंट्रीज के सेटलाइट को हम लोग लॉंच कर रहे हैं, और बहुत ही चीपर प्राइस पे, और भी कंट्री है, जैसे रसिया हो गया, यह अलग-अलग कंट्री से बहुत ज़्याद अलग से पैसे हम लोगों का इतने डॉलर मिले है, राइट अंसर क्या हो जाएगा आपका, आप्सन बी, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेशन की ओर, यूद अभ्यास 2022 is a military exercise which will be held in the state of, यूद अभ्यास कहां पे किया जाएगा, मध्यपरदेश, तमिल नाडू, इसे जो है न, उत्राखंड भी चाइना के साथ बॉर्डर सेयर करता है, और 100 किलोमेटर जो LAC है, यानि कि लाइन ऑफ एक्च्वल कंट्रोल, वहां से 100 किलोमेटर के दूरी पे, यूद अभ्यास जो है किया जाएगा, किसके किसके बीच, इंडिया और USA के बीच, आजादी सेट, न्यूज में है, आपको बताना है कि ये कौन सी कंट्री ने इसे लाँच किया है, इंडिया, पाकिस्तान, बंगलादेश, या फिर नेपाल, तो देखिए इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा, इस रो, यानि कि इंडिया नहीं इसे किया है, जिसे 700, यानि 750 स्कूल ने तयार किया था, unfortunately, I repeat, unfortunately, ये जो है, मिसन हम लोगों का फ्लॉप हो गया, खेर कोई बात नहीं, बोलते हैं, वो सफलता, सफलता के बाद ही मिलती है, राइट अंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नमबर, ए, इंडिया के लड़कियों ने ये काम किया था, चलिए आगे बढ लगती है, चाहिना को मिर्ची लगती है, चाहिना नहीं अभियास किया होगा, आपका क्या होगा, और करेक्ट आंसर हो जाएका, यहां से आप देख सकते हो, ये नैंसी पॉलो, ये जो है, नैंसी इनका नाम है, इन्होंने ही सारा गड़बड किया था, अच्छिली ये अच किसी भी डinação किशीय में बारोजितकर सकते से लेकिन भी कुछ यहां वापस वह राए और इसी इहां वापस ने किया यहां से मिसाइल ताइवान के उपर से गुजरता था और ताइवान के बाद बारे जाकर सी में यह गिरता था तो ताइवान को बहुत टेंसन में नोलों ने कुछ दिनों तक रखा था चलिए आगे बढ़ते हैं तो देखिए बाद यह स्पेस स्टेशन का पार्ट नहीं रहेंगे इंटरनेशनल स्पेस की बात की जा रही है जपान, फ्रांस, USA या रसिया तो राइट अंसर हो जाएका D रसिया ने कहा कि भईया हम ने रहेंगे तुम्हारे साथ रसिया ने बयबाइ कह दिया है विच कंट्री विल और्गमाइज एक्सरसाइज पिछ ब्लैक पिछ ब्लैक जो है कौन सी कंट्री ऐघनाइज करने वाली है Malaysia, Indonesia, Japan या फिर Australia तो देखिए Indian Air Force ये participate करने वाली है Pitch Black in Australia हम लोग India वाले जो भी Indian Air Force के लोग है वो कहां जाएंगे Australia जाएंगे और वहाँ पर हम लोग Pitch Black जो है दिखिए Pitch Black exam में ऐसे भी पुछा जा सकता है कौन सी दो countries हो है यहाँ पर exercise करती है तो इंडिया और अस्ट्रेलिया याद रखिएगा इस बात को चलिए आगे बढ़ते हैं Pacific Dragon Missile Defense Exercise यह निज में था आपको बस यह बताना है कि इसमें किस कंट्री ने participation नहीं करी थी इंडिया ने, USA ने, जपान ने या फिर South Korea ने तो I think इंडिया यहां से देख लेते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं इंडिया वन historical gold for the first time ever in which sports at Commonwealth Games Commonwealth Games में हम लोगोंने सबसे पहली बार gold medal जीता है किस sports category में, rowing में, figure sketching में, fencing में या lawn ball में तो देखी इसका right answer क्या हो जाएगा Commonwealth Games में हम लोगोंने पहली बार यहां से देख सकते हो lawn ball में यह award जीता है सारे लड़कियों को बहुत बहुत बढ़ाई चलिए आगे बढ़ते हैं 14th Vice President of India कोन बने बहुत ही आसान question है वीडियो यहां तक अगर आपने देख ले तो नीचे comment करके बता देजे मैं इसका answer नहीं बताने वाला चलिए आगे बढ़ते हैं Who won India's first ever medal in a high jump Commonwealth game में हम लोगों ने इससे पहले high jump में कोई medal नहीं जीता था पहला medal किसने लाया इंडिया के लिए तो देखिए इसका जो right answer होगा यहां से आप देख पाओगे तेजवसनी संकर जिन्होंने bronze जीता और यह पहली बार इंडिया के लिए इन्होंने जो है यहां पर जा चुकी है तो साथवी कंट्री कौन बनेगी South Korea, Indonesia, North Korea या Brazil तो देखिए इसका right answer क्या हो जाएगा यहां से देख लिजिए USA सबसे पहले USSR दूसरी अच्छली यह सेकेंड कंट्री थी थर्ड कंट्री चाइना, फोर्थ कंट्री जपान, फिर EU, यानि कि European Union, फिर इंडिया यहां पर जाने वाली है, तो right answer क्या हो जाएगा आपका option number A, यानि कि इंडिया यह सब कंट्री पहुँच चुकी है South Korea यहां पर पहुचने वाला है चलिए आगे बढ़ते हैं गौस्तवावो पैत्रो यह जो है, किस कंट्री के बन चुके हैं, प्रेसिडेंट तो यहां से आप देख पाओगे, right answer क्या है यहां से देख पाओगे, यह जो है कोलंबिया के सबसे leftist, यानि कि बाम विचरधारा से सम्बंदित हैं, और इनको जो है कोलंबिया का प्रेसिडेंट तो याद रखिएगा, इनका नाम है ससी थरूर, और इनको जो है इनको फ्रांस का highest civilian award मिलने वाला है, ससी थरूर के बारे में मैं एक word बतातूँ, supercalifragilisticexpialidocious इसका मतलब क्या होता है, नीचे कॉमेंट करके बताइएगा, यह जो मैंने बोला फिर से बार बोल देता हूँ, supercalifragilisticexpialidocious एक ही word है, बहुत बड़ा यह बहुत सारे लेटर्स इसमें है नीचे कॉमेंट करके यह कोई अगर लिख सकता है तो लिख दीजिए और इसका meaning भी बदा दीजिए चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां से आप पले मैटर हो आई थी, अंडर वाटर मैटर हो भी आपको कोल काता में ही दिखेगी, यह यह यहनी के राइट अंसर क्या हो जाएगा, option नमबर C, कोल काता, चलिए आगे बढ़ते हैं, उत्तर सकती, उत्तर सकती is in a news these days, आपको बता ना, यह किसके किसके बीच होता है, एक तो सबसे पहले इंडिया कॉमन है, इंडिया किसके साथ यह एक्सरसाइज करता है, फैक्ट्वल कॉस्चन है, ज्यादा टाइम लूंगा नहीं, मलेशिया और इंडिया उत्तर सकती, जो है यह करने वाली है, याद रखिएगा, और अगर आपको पता हो, तो नीचे कॉमेंट करके बताएए, यह कहां पे होने वाला है, कौन से स्टेट में, नेस्ट कोश्चन आपके सामने यह रहा, विच कंट्री साइंटिस्ट हैब प्रिपेर्ड आर्टिफिसियल एम्ब्रोज, देखिए, एम्ब्रोज जो है, किस आर्टिफिसियल, जो है, किस कंट्री ने तयार किया है, USA, रसिया, इसराइल, या फिर चैना ने, तो देखिए, इसका जो राइट अंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा, इसराइल ने ये एचीवेंट हासिल कर ली है, यानि कि राइट अंसर क्या हो जाएगा, आपका, आपसे नमबर सी, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्ट कोश्चन की और, यूंग वांग फाइब, ये निउज में है, आपको बताना है कि ये क्या है, चाइना का स्पाई सीफ है, चाइना का मिलेटरी बेस है, तैवान के नजदिक, या फिर जपान का निया एरक्राप्ट केरियर है, तैवान का पहला नियू केरियर सम्मरीन है, तो देखें, यहाँ से आप इसको देख पाऊगे, चाइना की पहली जो रिसर्च सीफ है, एक्चली ये क्या है, हमन्टोटा पोर्ट पे आई थी, और ये स्पाई सीफ है, ये क्या है, स्पाई सीफ है, दूसरे के डाटा को चोरी करना, इसका काम है, इसका राइट अंसर होगा, आगे बढ़ते हैं, विल्लियम रूटो, न्यूज में है, आपको बताना है कि ये किस कंट्री के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, जिंबामबे, केनिया, साउथ अफरिका, इथोपिया, तो यहां से आप इस कांसर देख पाऊगे, बिल्लियम जो है, पांचवी वार बनने वाले हैं, रूटो, यह कहां कि केनिया के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, इनकी फोटो भी यहां से आप देख सकते हो, चलिए आगे बढ़ते हैं, वास्टोग 2022, मिलिटरी एक्सरसाइज, न्यूज में है आपको बताना है कि यह किस कंट्री में होने वाला है, बेलारूस, युक्रेन, रसिया, या फिर चाइना, तो इसका राइट अंसर, यहां से आप देख पाऊगे, यह होगा, रसिया में, इंडिया, चाइना भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी, यानि कि पाकिस्तान भी जाएगी, बट, यह जो है, इंडिया के टूर पे आएगी, यह रसिया कराता है सारे कामों को, लेकिन हम लोगों के जो नेवी है, वो इसमें इन बहुत नहीं होगी, क्योंकि चाइना, किस नेवरिंग कंट्री को हम लोगों ने कहा, लेलो भाईया, यही एक कंट्री है, जिसे हम लोग दे सकते हैं, एक्चली बंगलादेश के साथ भी रिलेशन हम लोग बहुत इंजवाई करते हैं, अच्छे से, तो राइट अंसर फिलाल हो जाएगा, फ्रिगेट नाइट या और ट्रेन इसका नाम है, तो यहां से आप इसका अंसर देख पाऊगे, अप्सन नुमर बी, यानि कि इसका नाम क्या है, सूपर वाउस की, यानि कि राइट अंसर क्या हो जाएगा आपका, कंट्री के उपर, यह राइट अंसर युक्रेन ही होना चाहिए, युक्रेन के उपर जो है, अभी क्या हो रहा है, वार हो रहा है यहां पर, रसिया इन्वेजन कर चुका है, यहां पर, राइट अंसर क्या हो जाएगा आपका युक्रेन, चलिए आगे बढ़ते हैं EAM यानि कि External Affairs Minister S.J. संकर जिन्होंने महत्मा गांधी की statue यानि बस्ट को statue बोलते हैं ऐसा समझे लो पुतला भी बोलते हैं ये South American जो South American country है ये कहां पे इन्होंने अन्वील किया है Columbia, Brazil, Peru ये जो है Prague में ये किया हुआ है तो यहां से answer देख पाओगे ये जो है option D यानि कि ये कहां पे किया गया है option number D का right answer हो जाएगा option D के साथ आपको जाना था फियाल हम लोग जाएंगे अगली question की ओर which of the following nations does not share the border with Argentina के साथ कौन border share नहीं करता है तो यहां से आप अगर देखोगे तो आपको image में जो है clearly पता चल जाएगा right answer क्या हो जाएगा पेरू क्या हो जाएगा right answer पेरू option D के साथ आपको जाना था फिलाल चलिए अगले question की ओर India's foreign minister visited three South American countries recently कि इस थ्री South American country को S.J.S.N.K.R. ने विजिट किया था तो रखिए ब्राजील पेरगवे और अर्जेंटीना और यहां से आप जो है S.J.S.N.K.R. की फोटो भी देख पाऊगे right answer क्या हो जाएगा आपका option A चलिए आगे बढ़ते हैं GDP numbers यह हाल में ही recently release किया गया है किसके द्वारा World Bank IMF NSO तो यहां से आप answer देख पाऊगे इंडिया की जो GDP growth है वो बढ़ चुकी है और इसे जो है यहां से देख पाऊगे आप NSO यानि की right answer क्या हो जाएगा National Static Organization ने यह release किया है option C's का right answer होगा चलिए आगे बढ़ते हैं To fight climate change Germany has announced aid of how much to India देखे जर्मनी अब सोचो कि इतने इतने रुपे इंडिया को दे रहा है फिरी में देखे इसका reason है जर्मनी की बहुत सारी companies है जो की आगे in future देखना जो air से बहुत सारे जो है instrument चलने वाले हैं बहुत सारे machines air से चलेंगे water से चलेंगे solar जो है उसके द्वारा चलाए जाएंगे तो जर्मनी अपनी companies को यहाँ पे इंडिया में उतारेगी बाद में इसके लिए यह पीछ तयार कर रही है market तयार कर रही है उसपे की और लोटे right answer क्या हो जाएगा यहाँ से आप देख पाओगे option A यानि की age the right answer 11.2 billion euros चली आगे बढ़ते हैं मिखाइल गौरवाचोक यह news में आपको बताना है कि यह कौन से leader थे last leader थे किस country के युगोसलावा किया USSR नाजी जर्मनी तो इसका right answer हो जाएगा USSR इसके बाद जो है USSR बढ़ चुका था भी आपका right answer हो जाएगा यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो 91 years के थे और इनकी death हो जुकी है चली आगे बढ़ते हैं इंडिया is sending it's a defense minister for the first time ever to which country इंडिया के defense minister रक्षा मंत्री राजनात सिंग कौन से country जाने वाले हैं 15th September को हर साल इंडिया में celebrate किया जाता है Teachers Day यह answer आपको पता होगा नीचे comment करना है आपको लेकिन मैं पूछूँगा International Teachers Day कब celebrate किया जाता है question of the day में नीचे comment करके जरूर बताईएगा आप लोग चली आगे बढ़ते हैं इसरो partnered with which two countries for the space technology cooperation इसरो जो है दो country के साथ space technology share करने वाला है कौन कौन सी वो country है तो यहां से आप इस cancer देख पाओगे हम लोग जो नीदर लेंड है नीदर लेंड और अस्ट्रेलिया जो है USA के साथ cooperate करेगा सीज का right answer होगा चली आगे बढ़ते हैं which country has banned advanced tech farms from building China's factories for 10 years तो वो कौन सी country है तो यहां से आप देख पाओगे US ने कहा कि भाईया चलो टाटा बाय बाय होगी आपका option भी right answer हो जाएगा चलीए इसी के साथ 50 questions हो चुके हैं अगर इसकी पाट थर आपको चाहिए तो नीचे comment करके पाट थर जरूर लिख दें जाते जाते आपको बता दूं ना इंडिया के सारे नेवरिंग स्टेट यानि की एक्चली country नहीं स्टेट ही बोला जाता है फिर भी मैं आपके लिए country बोलूंगा पाकिस्तान के प्रेसिडेंट का नाम बता देना है स्रिलंका के प्रेसिड जरूर बोल दीजिएगा क्योंकि एक कोश्चन तो यहां से बनेगा ही बनेगा तो चलिए आज की current affairs को स्टार्ट करते हैं very first question आपके सामने यह रहा which country plans to limit the amount of foreign currency held by individual यानि कि अगर आपके पास जो सरकार ने तै किया है उससे ज़्यादा अगर foreign currency पाई गई आपके पास तो आपको यहां पे सजा मिल सकते है उस country का नाम बताना है पाकिस्तान युक्रेन नेपाल या स्रिलंका तो देखिए इसका जो right answer होगा वो हो जाएगा स्रिलंका स्रिलंका ने अपने यहां जो उन जो है पैसे रख सकते हो otherwise इससे ज़्यादा अगर आपके पास मिले तो आपको सजा भी यहां पे हो सकती है आगे बढ़ते हैं अगले question की ओर Anthony Albanese यह नए Prime Minister बने है किस country के तो देखिए इस country के साथ हम लोगों का बहुत ही अच्छा रिष्ता है जिसका नाम है Australia आपको पता ह प्रेमिल कर जो है चाइना के ऊपर जो है उसे कसन नकेल कसने की बात यह चार कंडरी करती है और यहां से आप देख सकते हो यह मौरिशन पहले यहां के PM थे और यहां पर जो Albanese है यह नए बने हुए हैं आगे बढ़ते हैं अगले question की और next question आपके सामने यह रहा Recently US has decided to put which country's nation on a moon in the coming year यहां से आप इसके answers देख सकते हो जपान, India, South Korea या फिर UK आपको उस country का नाम बताना है जो की इस country के nations को जो है moon पे ले जाने वाला है तो देखिए इसका right answer जपान होना चाहिए फिर भी मैं देख लिएँगा जी हां यहां से आप पढ़ सकते हो Japan and US to cooperate on future moon landing by Chinese astronaut यानि की right answer क्या हो जाएगा आपका option number A, Japan आगे बढ़ते हैं अगले question की हो, next question आपके सामने यह रहा IIT JE to go global and be open to schools from destination यानि की IIT आपको कितने नए नए स्कूलों में actually जो है IIT जो है, अलग-अलग आपको जो है देशों में खुलता हुआ दिखेगा, आपको बताना है कि कुल कितनी IITs खुलेगी 10, 15, 25 या 30 तो देखे इसका right answer 25 होगा, 25 IITs अलग-अलग country में खुलेगी, यहां से आप article भी दे सकते हो IIT JE to go global यानि की अब यह पूरे world में भी आपको देखने को मिलेगा, US यानि की अमेरिका में भी और Vietnam में भी आपको देखने को मिल जाएगा यानि की यह हमारे जो IIT की prestige है, यानि की इसका जो charisma है, यह आप अलग-अलग देशो में भी देखने को मिलेगा आपको आगे बढ़ते हैं, which is the venue of 75th edition of world health assembly, world health assembly के जाग, जो 75th edition है, यह कहां होगा, रोम में, पेरिस में, जनेवा में, या फिर न्यू यॉर्क में, तो यहां से आप इसकी article से answer देख सकते हो, option number C और यह दखी, यह जो होगा, यह पज़ेतरवा समेलन होगा, वो होगा जनेवा मे आगे बढ़ते हैं, next question के लिए, यहां से देख सकते हो, आप कुछ head of state है, यानि कि country के head आपको दिख रहे होंगे, यहां से जपान के PM को भी देख सकते हो, आप यहां से USA के president को, और यहां से मोधी जी यानि कि हमारे देश के प्रधान मंत्री को, Recently, how many countries joined the Indo-Pacific Economics framework for prosperity, तो यहां से अगर आप count कर लोगे न, तो आप का answer पता चल जाएगा, यहां से देख लिजिए, अगर आप count करते हो, one by one, तो right answer क्या हो जाएगा, यहां से देख लिजिए, कौन IPE का member है, और कौन CPPP का है, कौन RCEP का है, तो इस तरह से आप यहां से answer द investment initiative agreement with which country, किस country के साथ जो है, इंडिया ने investment, जो incentive है, यह साइन किया है, जपान के साथ, US के साथ, रस्या के साथ, या फिर फ्रांस के साथ, तो देखिए, इसका जो right answer होगा, यहां से आप देख पाऊगे, इंडिया और US ने, दोनोंने मिलकर जो है, इस agreement पे साइन किया है, जो कि आने वाले time में जो है, बहुत सारा investment इंडिया में भी आएगा, और यहां कि कुछ कंपनी हों, जो है, USA में भी अपना जो ब्रांच है, वो खोल पाएगी, आगे बढ़े हैं, which of the following countries banned the use of dollar for local trade, यानि कि आप यहां पे local trade के लिए dollar का use नहीं कर सकते हो, बैन कर दिया गया है, मैनमार में, इंडोनेशिया में, जिर्मनी में, या फिर डेनमार्क में, तो देखिए, यह मैनमार में ही होना चाहिए, बिलकुल, मैनमार में military coup हो चुका है, coup यानि कि यह वर् democracy के द्वारा जो है नि, democratic जो है, rule चल रहा था, उसी हटा कर, अब जो है, army power में आ जाए, आगे बढ़ते हैं, next question के लिए, world directory of modern military aircraft that has released the world air power ranking of 2022, तो आपको बताना है, इसमें इंडिया की ranking क्या थी, तो यहां से आप देख लीजिए, पहले position को USA, दूसरे position को भी USA, लेकिन द दूसरे नमर पर रसिया है, फिर तीसरे नमर पर आपको फिर से अमेरिका दिखेगा, और चौथे नमर पर आप, actually, यह जो है, तीसरा नमर जो है, इंडिया का दिखेगा, यहां पर, तो इस तरह से आप समझ सकते हो, चीजों को, यहां पर पहले नमर पर अमेरिका, फिर PM Modi has integrated the world first nano urea liquid plant, nano urea liquid plant, जो है world में पहली बार ये खुलने वाला है, कहां पे ये खुलेगा आपको ये बताना है, राजस्थान, केरला, महरास्ट्रा या फिर गुजरात में, तो देखे इसका जो right answer होगा, यहां से देख सकते हो option D, यानि कि ये गुजरात में खुलने वाला है, गुजरात में पहले पूरे world में, I repeat ये पूरे world की बात हो रही है, तो ये question बहुत important है, प्लीज इसे जो है BVI लगा लेना, pen paper पे लिख लेना आप इसे, आगे बढ़ते हैं which country has recently signed a free agreement with Israel यानि कि Israel के साथ किसने जो है FTA sign कर लिया है, इंडिया ने UAE ने, चाइना ने या फिर साओधी अरेबिया ने, तो देखी इसका जो right answer होगा यहां से देख लिजिए, UAE और इसराइल ने मिलकर इस deal को close कर लिया है, यानि कि crack कर लिया है आगे बढ़ते हैं Indian period movies, समराण पिर्थिविराज किस किस country पे जो है इसे बेन का जो है दंस जहलना पड़ा था, तो यहां से आप आंसर देख पाओगे, अक्षे कुमार के जो समराण पिर्थिविराज थी जिसे कुवेत और ओमान में, यानि कि कुवेत और ओमान, आपसन सी आप का राइट आंसर होगा यहां पे इस फिल्म को बेन कर दिया गया था और बोला गया था कि यहां पे जो इसलाम, एक्चुली जो इन्वेडर थे, उनकी छबी को खराब किया गया है, आगे बढ़ते हैं India and Das have signed a vision statement with the aim of further dipping, the long standing defense cooperation between both nations यानि कि कि किस दो अलग अलग देसों ने इसको sign किया है, इंडोनेशिया जपान, अस्ट्रिलिया या फिर इसराइल तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, इंडिया और इसराइल, देखिए defense cooperation में बहुत आगे है, मैं आपको चोटा सा वाद क्या सुना देता हूँ, जब कार्गिल वार हो रहा था, या फिर 1962 में, चाइना वार, सबसे पहली बार 1962 में जब चाइना वार हो रहा था ना, हमारे पास हत्यार की कमी हो गए थी, और हम लोग इसराइल के साथ, वहाँ पे officially हम लोगों का रिलेशन नहीं था, हम लोग फिलिस्तीन को ज़ाद आगे बढ़ाते थे, 1962 में इसराइल ने हम लोगों को बहुत हत्यार दिया, जिसके कारण हम चाइना के सामने, डट कर मुकाबला भी कर पाए, अदरबाइस हमारी तो हालत पतली हो गई थी, तो इसराइल हम लोगों के साथ उस समय से जुड़ा हुआ है, इस बात को याद रखीगा, विच कंट्री हैज लॉंच्ट दा ग्लोबल इनिसियाटीव लाइफ स्टाइल फोर इन्वारमेंट मोवमेंट, तो ये मोदी जी के द्वारा आवाहन किया गया था कि इंडियन जो है अपने डेली रूटेन में इस तरह से चीजों को करें, उससे इन्वारमेंट को कम से कम लॉस करना पड़े यहां से आप जो है मोदी जी की फोटो भी देख सकते हो और मन की बात में उन्होंने ये सारी बातें की थी, जो की आपको रेडियू पर आने वाला एक कारिक्रा में संडे को आता है आगे बढ़ते हैं यहांसे आप पासवर्ट से उसे उपन करते हो, या फिर आपकी वाच है या फिर आपका मोबाईल है फिंगर्प्रिंट के द्वारा आप उसे खोलते हो या फिर आपके रेटिना को पढ़कर आपन हो जाता है तो राइड अंसर क्या हो जाएगा आपका? यहां से आप देख सकते हो, यह जो है चाइना यह क्या है? चाइना ने जो है इसे ऐसा किया है चाइना के द्वारा पहली बार वल्ड की फर्स्ट आई यह जो है ड्रॉन केरियर सुरुआत की गई है यहां पे आगे बढ़ते हैं अर्थ पे आने वाली है यह कहां से आई हुई है? जपान से? चाइना से? यूएसे से? या फिर रस्या से? तो यह जपान बिलकुल यहां से देख लो जपान के द्वारा यह 23 amino acids के सेंपल लाए गए हैं आगे बढ़ते हैं वट इस इंडिया रेंक to preparing ऌफां में परफॉर्मेंस इंडेक्ष 2022 इंडिया के इंवर्में täll तस जो परफॉर्मेंच क्या रहने वाली है एक्ष्छी क्या रही थी यहां से देख लिजे यह बहुत सर्म की बात है कि हम लोगों की ranking सबसे खराब रही थी 180 में सबसे नीचे पर हम लोग थे यानि कि सबसे last position हम लोगों की आई थी that is very same for as a nation हम लोगों को काम करना है और यहां पर जितने भी electronic कचड़ा हो या फिर e कचड़ा हो या किसी keeping exercise a conquest 2022 यह किस कंट्री के द्वारा किया गया था तो देखिए कजाकिस्तान मंगोलिया पाकिस्तान या इसराइल के द्वारा तो यह मंगोलिया होना चाहिए जी हां मंगोलिया is the right answer किसके साथ आपको जाना था option number B किसा आपको जाना था मंगोलिया इसका right answer होगा जहां पर देखिए एक्चली जो यूएन की peacekeeping exercise है न यह देश पूरे पिस्तु में सांते स्थापित करना चाहती है suppose कर लो अभी इंडिया पर किसी गुंडे का राज हो जाए तो ऐसे में यूएन क्या करेगा peacekeeping force करेगा और यहां से जो है इनको मार भगाएगा ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है बड़ एज्यूम कर लो आप इरान recently signed up mega 20 year strategic partnership with which country इरान ने जो है 20 year strategic partnership कर यह किस country के साथ इंडिया के साथ चाइना वेनिजुएला या फिर इस्राइल के साथ तो देखिए इसका जो राइट अंसर होगा sensor hit Iran Venezuela science 20 year देखिए दोनों एक ही गली के गुजरे हुए है actually दोनों एक ही तरह से गाहिल हुए है इरान भी और वेनिजुएला भी तो दोनों ने हाथ मिला लिया और बोला कि हम लोग 20 साल तक कि यह बहुत बड़ी बात होती है 20 साल तो दोनों ने मिलकर क्या क्या है tie up कर लिया है कि हम लोग business करेंगे एक दूसरे की help करेंगे आगे बढ़ते है Recently government launched Agnipatiski आपको बताना है किस से related है इस दो से arm force या फिर mining sector से या फिर foreign service से इतना easy question है कि इतने trend जले थे इस पे न कि क्या ही कहज़र सकता है नीचे comment करके इस cancer आप लोग बताईएगा तो मुझे भी पता चले वीडियो आपने at list यहां तक देख लिए आगे बढ़ते हैं Which is the first country in the world to require that a warning to be printed on every secret देखिए आप secret अगर नहीं पीती हो तो बहुत अच्छी बात है लेकिन जो पीते हैं पहले देखना उनके डब्बे के उपर में एक warning लिखा होता था cancer हो सकता है वगेरा वगेरा लेकिन Canada ऐसा country है जो कि अब ना हर secret के उपर में ये चीज़ें करने वाला है warning देने वाला है यानि कि राइट अंसर क्या हो जाएगा कनाडा ऐसा करने वाला है कि वो हर secret के उपर प्रिंट करेगा आगे बढ़ते हैं according to the latest SRS इंडिया's life expectancy is now यानि कि इंडिया में जो लोग है न कितने साल तक जिंदा रहते हैं तो ये थोड़ी सी बड़ी है और 69.7 years हो चुका है अभी भी जो पान बहुत आगे हम लोगों से राइट आंसर फिलाल भी नमर होगा यहां से देख सकते हो 69.7 India removed ban on which company recently? इंडिया ने किस company के उपर से ban को हटा दिया है? Visa, PayPal, Mastercard या फिर none of these? तो देखे इसका राइट आंसर क्या होजाएगा? Mastercard जिसके उपर से हम लोगों ने जो है क्या किया है? इसके उपर जो है जो भी ban लगे वे थे उसे हटा दिया है यहां से आप Mastercard की photo भी देख स चलिए आगे बढ़ते हैं, which country has proposed a futuristic plan to launch a solar power plant in space? तो देखे चायना ये करने वाला होगा, मुझे तो 100% भरोसा है क्योंकि चायना स्पेस में अपने ताकत को बहुत बढ़ा रहा है, आगे दिनों में देखना आप space से ही जो है लड़ाईयां लड़ी जाएकी, तो यहां से दे चायना बहुत आगे बढ़ रहा है इस पेस में, हम लोगों को भी बहुत आगे बढ़ना होगा यहां पी, आगे बढ़ते हैं, which country has recently the most detailed geological map of the moon so far, जो geological map है, moon का किसके पास है, I think यह भी चायना ही होना चाहिए, देख लेता हूँ, बिल्कुल, यहां से देख लिजू, दे चायना ही कर रहा है, आगे बढ़ते हैं, which South Asian country had to declare a holiday because of lack of fuel, इस country में क्या हुआ था, इस country में फ्यूल की कमी आ गई है, जिसके कारण इनों ने क्या कर दिया, holiday declare कर दिया, कौन सा वो country है, स्रिलंका, नेपाल, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान, तो देखिए इसका जो correct answer होगा, यह होगा पाकिस्तान, actually पाकिस्तान ने भी ये काम किया है, स्रिलंका ने भी ये काम किया है, याद रखिएगा इस बात को, लेकिन अगर सबसे ज़्यादा पोछा जाए, तो पाकिस्तान जो है, बहुत दिनों से जो है, दो holidays रखता है, Saturday को भी, और Sunday को भी, इंडिय में, आपको सिर्फ संडे को छुटी मिलेगी, तो रख आंसर पाकिस्तान हो जाएगा, for the first time ever, इंडिया has declared to import 70,000 tons of यूरिया from which country, पहली बार हम लोग इतने मात्रा में, 47,000 बहुत होते हैं, इतना जो यूरिया है, हम लोग किस कंट्री से मंगाने वाले है, USA के से, इसराइल से, चाइना से, या फिर यूकरेन से, तो देखें, इसका जो राइट आंसर होगा, वो होगा, अमेरिका, USA, यहां से देख लो आप, ची हां, यह देख लीजिए, हम लोग USA जो है, यह मंगाने वाले है, आगे बढ़ते हैं, the largest chemical map of the entire Milky Way was recently made by, किस ने बनाया था यह, NASA ने, इ था, राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका option number A, आगे बढ़ते हैं, question number next की ओर, next question आपके सामने यह रहा, 5G spectrum का जो auction होता है, कितने सालों के लिए होता है, 5 सालों के लिए, 200 सालों के लिए, 20 साल के लिए, या 99 साल के लिए, तो इसका जो राइट आंसर होगा, 5G spectrum जो आपको बताना है, यह किस गुरुप के द्वारा जो है, इसे प्रपोस किया गया है, तो देखिए, यह SEO के द्वारा ही किया जाना चाहिए, मैं एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ, यहां से आप देख सकते हो, जी हां, यह इंडिया ने जो है, चाइना के इनिसेटिव को प नीचे कमेंट करके बताईएगा आप लोग, यहां से देख लीजिए, वाट इजी दा रैंक आफ इंडिया इन दे लेटेस्ट वर्ल्ड कम्पिटेंट्सी इंडेक्स 2022, तो इंडिया की जो है कम्पिटेंट्सी में कितनी रैंक थी, हम लोग उने 6th प्लेस का जंप भी लग जो है country of the year का आवार्ड मिला है, जिसने बहुत ही जामफाड काम किया है, चाइना, USA, जपान या फिर इंडिया, तो राइट आंसर होगा, यहां पर आपको इंडियान होने का प्रावड फिल होना होगा, इंडिया को जो है country of the year का आवार्ड मिला हुआ यहां पे, अगले question क in which country had lost majority in parliament, parliament में किस country ने अभी हाल में ही अपना majority है lost कर दिया है, तो देखिए, यह काम इसराइल में भी हुआ था, यह काम पाकिस्तान में भी हुआ था, लेकिन फिलाल जो है, right answer यहां पर option देखकर आप जान जाओ कि यह इसराइल है, और इसराइल में यहां से देख सकते ह आप, actually नहीं है, कोई बात नहीं, इसका right answer क्या हो जाएगा, is right, आगे बढ़ते हैं, what is the capital of Estonia, Estonia की जो capital है, वो क्या है, यहां से देख लिजे, option A ही इसका right answer, बिल्कुल, यहां से देख लो, यहां से आपको दिख रहा होगा और यहां से option देख लो, यहां से right answer क्या हो जा तो हो सकता है कि इसकी capital को भी exam में पूछा जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं, ONGC Videsz Limited, recently discovered oil in a drill well, देखिए आपको यह बताना है, ONGC न, यह सिर्फ Indian company, actually यह Indian company है, बट अलग लग country में जाकर यह तेल वगएर का भी पता करती है, और वहां पे business भी करती है, तो आपको बतान है कि यह कहां किया गया है, जपान में, Philippines, Columbia या फिर Brazil में, तो देखिए इसका जो right answer होगा, वो होगा Columbia option, C right answer होना चाहिए, गवार मैं फिर से check out कर लेता हूँ, यह देख लो, बिल्कुल, Columbia इसका right answer होगा, आगे बढ़ते हैं, recently which country defaulted on a foreign debt for the first time since 1918, तो देखिए, इसका right answer हो जायागा, रसिया, रसिया ने जो भी bond खरीदा था, कहा कि हम इसके पैसे नहीं दे पाएंगे, त्योंकि इनके उपर इतना sensor लगा दिया गया, suppose कर लो, यह कोई YouTuber है, रसिया का YouTuber है, उसको अब जो है monetization से पैसे मिलने बंद हो गए है, अगर कोई totally जो है, YouTube पे dependent था, तो उसक DRDO का full form आप लोग नीचे comment करके बता, यह DRDO के cheap कौन है अभी, नीचे comment करके जरूर बता, यह exam में यह पूछा जा सकता है, आगे बढ़ते हैं, PSLB C-53 mission, यह इसरो के द्वारा तीन satellite launch किया गया है, किस country के satellite को हम लोगों ने launch किया है, याद रखिएगा, इसरो सिर्फ इंड Singapore is the right answer, Singapore के तीन satellite को हम लोगों ने space में पहुचाया, ची हाँ, C's का right answer होगा, आगे बढ़ते हैं, what is hermit, यह जो है news में था हाल में, यह क्या था, तो देखिए, आप लोगों को पता ही होगा एक spyware, जो की Pegasus के नाम से आप लोगों ने सुना होगा, राहुल गांधी के भी phone कारे लेना, इमरान खान किसे बात कर रहे हैं, कहां जा रहे हैं, और हजारों तो ना कि कितने SMS आ रहे हैं, उनको, ट्यूटर पे कौन message कर रहा है, each and everything, spyware के द्वारा जान कारे ली गए थी, तो फिलाल हर्मिट भी क्या है का spyware है, आगे बढ़ते हैं, नेस्ट कोश्चन, या या लापीट बिकम तर नियू प्राइसिडेंट, देखिए, स्वरी, प्राइम मिनिस्टर, किस कंट्री के, देखिए, इनको जो है कुछ दिनों के लिए बनाया गया था, क्योंकि इसराइल में न, बहुमत किसी को नहीं मिला है, मैजरेटी किसी को न इंडिया, देखिए, एक्चली ये MRO क्या है, मैंटेनेंस एन रिपेरिंग सर्विस जो है, ये देने वाली है, देखिए, फ्रांस ये करने वाला है, आप्शन सीज का राइट अंसर होगा, एक्चली फ्रांस से जो भी हम लोग डिफेंस एक्यूपमेंट मंगा रहे है, उस ये क्या है, आपको बताना है, तो देखिए, ये एक ऐसा स्ट्रॉम आया था ना, आप देखकर हैरान राजा होगे, ये पूरा असमान ही ग्रीन हो गया था, यहां से आप फोटो देख लो, बहुत ही आसान कोशन है, इसे याद रख लिजएगा, आगे बढ़ते हैं, फेमस और क्वाड की भी जो है, नीव इन्होंने ही रखी थी, इनके माइंड में ही सबसे पले आइडिया आया था कि क्वाड को विक्सित किया जा सकता है, in financial year 2022, how many did India spend in importing crude oil, हम लोगोंने crude oil पे कितने रुपे खर्च कर दिये हैं, तो इसका right answer क्या होगा, 119 billion USD, इसका right answer क्या हो ज हम लोगोंने खर्च किये सिर्फ तेल मगाने के लिए, आगे बढ़ते हैं, as per recent notification, देखे, actually, ministry ने कहा दिया है कि, national flag पे कितनी परसेंट GST ली जाएगी, 24%, 12, 2 या फिर 0, तो इंडियन कौर्यमेटर ने कहा दिया है कि हम लोग जंडे पे कुछ भी GST नहीं लेंगे, ताकि ह हर कोई जंडा फाराए, हर कोई जंडा खरीद सके, actually, जंडा खरीदना प्राइड की बात है, तो इस पर GST हम लोग नहीं लेंगे, आगे बढ़ते हैं, world population day 2022 जो है न, ये इसका theme क्या था, ये बताना आपको, सबसे पहले world population day कब celebrate क्या जाता है, नीचे comment करके इसका जवाब बताइए आप लोग, और इसका जो right answer होगा, a world of 8 billion इसका right answer होना चाहिए, जी हाँ, option A ही इसका क्या होगा, right answer होगा, आगे बढ़ते हैं, Bimaldon 2022 man single किसने जीता था, तो देखिए, इसका right answer आप यहाँ से देख पाऊगे, कौन जीता था और कौन हरा था, नवाक चोकोबीच जीता था, और right answer क्या है आपका, option number B आपका correct answer हो जाएगा, important questions है, आगे बढ़ते हैं, according to world population prospect 2022 report, India is projected to surpass China, हम लोग चाहिना के ओ, population के मामले में कब हरा देंगे, 2030, 2023, 2026 या 2050, तो अगले ही साल, यानि कि 2023 में हम लोग चाहिना को पीछे कर देंगे, यानि कि right answer क्या हो जाएग option number B, आगे बढ़ते हैं, NMC 2170, यह news में है, आपको बताना, यह क्या है, एक मिसाइल है, जो कि DRDO की द्वारा बनाया गया है, या इंडिया की पहली lithium ion sale है, तो इसका right answer B ही होना चाहिए, बिल्कुल, देख लेता हूँ मैं, जी हाँ, यहां से आप देख सकते हो, lithium ion battery है, जो क इंडिया के द्वारा बनाई गई है, option B आपका क्या होगा, correct answer हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं, global gender gap report, यह किसके द्वारा release की गई है, world economic forum के द्वारा जो है, इसे release किया गया है, और यहां से दृष्टी IS का आप जो ही YouTube चैनल का जो link है, वो actually link नहीं, यह screenshot देख सकते हो, ज Russia का निया missile है, Israel का latest missile defense system है, यह steel fragrant फुरने भी है, तो इसका राइटन सर्व ए ही हो जाएगा, यहां से आप Rajnath Singh की photo भी बिलकुल, यहां से देख लिजिए, Rajasthan, actually जो Rajnath Singh है, इनकी photo भी देख सकते हो, और इन्होंने जो है, इसको launch भी किया था, Indian ने भी के लिए, आगे कमेंट करके इस चारो आपसं मेंसे जो correct answer है, उसको नीचे बताना है आपको, वीडियो में 50 questions हो चुके हैं, अगर इसकी part 2 चाहिए होगी आपको, आपने वीडियो यहां तक देख ली है, तो part 2 ज़रूर कमेंट करें ताक इसका part 2 रिलीज किया जा सके, यहां से मेरे email चैनल को सबस्क्राइब जरूर करते हैं, धन्यवाद